Hello Everyone, मैं रमन कुमार रजक्त, स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज की चर्चा का बिसे है प्रोडेक्ट्स एन सर्वेसेज की टॉपिक इंसुरेंस जानेंगे आज आर्पियलाई के बारे में आर्पियलाई का पूरा नाम है रूरल पोश्टल लाइफ इंसुरेंस आर्पियलाई की जरूरत क्यों पड़ी सन 1903 में में बीमा चेत्रों में सुधार के लिए मलुत्रा कमिटी की सिफारिसों पर आर्पियलाई की शुरुआ थवी इस कमिटी ने ये देखा कि जो देश की जनसंक्या है जिसका भीमा किया जा सकता है उस जनसंक्या का सिर्फ बाइस परतीसत ही ऐसी लोग हैं जिनका भीमा हो रखा है जिनका भीमा करवाया हुआ है मलुत्रा कमिटी ने इस बात को भी माना कि गावों में जो ब्रांच पोश्च मास्टर्स हैं उन पर लोग विस्वास करते हैं इसलिए इस सुझाब को भी रखा गया कि गावों में ब्रांच पोश्च मास्टरों के जरीए रपी अलाई की सुविदा लोगों को दी जए मलुत्रा कमिटी की जिफारिसों पर सरकार ने 24 मार्च 1995 से गावों के एरियाज को कवर करने के लिए उनको भीमा सुविदा देने के लिए रूरल पोश्टल लाइप इंसुरेंस RPLI की सुरुवात की RPLI का जो प्राइम उब्जेक्टिब था वो ग्रामिक चत्रों में हर व्यक्ति के लिए बीमा सुविदा देना था इसके अंतरगत पिछडे वर्ग के लोग जो बीकर सेक्सन्स थे बोमेंस बर्गर थी जो गावों में काम करती है और बीमा सुविदाए हर चेत्र में फैलाने के लिए RPLI की सुरुआत की गई 31 मार्ट 2017 तक 146 लाग से ज्यादा RPLI की पॉलिसीज है 140 लाग से ज्यादा लोगों ने RPLI के तहे बीमा करवा रखा है अब जानते हैं कि इसके लिए योगे कौन है RPLI कौन करवा सकता है किसके लिए RPLI की सुविदा है तो जो गावों के छेत्रों में जो लोग रहते हैं वो चाहे पुरस हो या महला हो मेल हो या फीमेल हो उन सभी लोगों के लिए RPLI की सुविदा दी गई है उसमें किसी भी प्रकार का बेदवाब नहीं किया गया है RPLI स्कीम की इस रुवात 1995 में से मानी जाती है अब जानते हैं कि RPLI कितने प्रकार की होती है RPLI Rural Postal Life Insurance छे प्रकार की होती है सबसे पहले है Whole Life Insurance ग्राम सुरक्षा दूसरा है Endowment Insurance ग्राम संतोस तीसरा है Convertible Whole Life Insurance ग्राम सुविधा चौता है Anticipated Endowment Assurance ग्राम सुमंगल पाच्वा है 10 Year RPLI ग्राम प्रिय छट्वा है Children Policy बाल जीवन भीमा आईए सबसे पहले जानते है Whole Life Assurance यानि संपूर जीवन भीमा या ग्राम सुरक्षा पॉलिसी के बारे में ग्राम सुरक्षा पॉलिसी लेने के लिए Minimum Age 19 साल की होनी चाहिए और Maximum Age 55 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए ग्राम सुरक्षा पॉलिसी लेने के लिए Maximum 10 लाग की लिमिट है इससे ज़्यादा की ग्राम सुरक्षा पॉलिसी आप लाई नहीं करवा सकते हैं और Minimum 10 लाई रुपे से ग्राम सुरक्षा पॉलिसी मिलती है इस पर 4 साल बाद लोन की सुविदा भी होती है तीन साल बाद पॉलिसी को सुरेंडर करवा सकते हैं ये इसकी 80 साल की एज होने से पहले उस ब्यक्ति को या किसी कारण बस ब्रत्य होने पर उनके नोमेनी को पेमेंट किया जाता है दूसर परकार की पॉलिसी है एंडोमेन एसुरेंस ग्राम संतोस मियादी बीमा जैसे कहते हैं इस स्कीम के अंडर मैचुर्टी एज है 35 साल, 40 साल, 45 साल, 55 साल, 58 साल और 60 साल यानि कोई ब्यक्ति है वो अगर 20 साल का है और वो बीमा करवाना चाहता है तो वो कम से कम 35 साल की उम्र तक कम से कम 35 साल की उम्र तक यानि 15 साल के लिए ग्राम संतोस पॉलिसी खरीदेगा मैक्सिमम साट साल की एज तक अगर कोई ब्यक्ति बीस साल का है और मैक्सिमम साट साल की एज के लिए ग्राम संतोस पॉलिसी खरीते हैं तो उनकी पॉलिसी 40 साल तक चलेगी तो मैच्षोड़ी की एज है वो है 35 साल, 40 साल, 45 साल, 55 साल, 58 साल और 60 साल की उम्र तक अगर किसी कारणवस जिसने भीमा करवाया है उसकी म्रत्ति हो जाती है तो उनके लीगल लोमिनी या लीगल एयर को जो एमाउंट है वो पूरा एमाउंट उनको दे दिया जाएगा ग्राम संतोस पॉलिसी लेने के लिए मिनीमम एज 19 साल की होनी चाहिए और मैक्सिमम 55 साल से जादा नहीं होनी चाहिए ग्राम संत्वस पॉलिशी मिनिमम दस या रुपे से और मैक्जिमम दस लाग रुपे से खरीदी जा सकती है इस पर लोन फैसिलेटी भी है तीन साल बाद लोन ले सकते हैं तीन साल बाद इसको सरंडर भी करवा सकते हैं तीसरा प्रकार है Convertible Whole Life Assurance या ग्राम सुविदा जिसे हिन्दी में परवर्तनिय संपूर जीवन बीमा भी कहते हैं ग्राम सुविदा पॉलेसी लेने के लिए मिनिमम उननी साल की एज होनी चाहिए और मैक्जिमम पैताली साल का भ्यक्ति ग्राम सुविदा पॉलेसी खरीद सकता है ग्राम सब्दा पॉलिसी लेने के लिए minimum 10 अया रुपे से और maximum 10 लाग रुपे से ग्राम सब्दा पॉलिसी खरीद सकते हैं इस पर भी लॉन की फैसिलिटी है चार साल बाद लॉन ले सकते हैं Surrender पॉलिसी लेने के तीन साल बाद Surrender कर सकते हैं A whole life assurance policy with a added feature to an option to convert on endowment assurance policy at the end of 5 year of taking policy अगर किसी ने WLA policy या ग्राम सब्दा पॉलिसी ली हुई है तो अगर वो चाहते हैं के उसे endowment assurance policy, EA policy या म्यादी भीमा में उसको convert करवाना चाहते हैं तो policy लेने के 5 साल बाद उसको change करवा सकते हैं चौता प्रकार है anticipated endowment assurance जिसे ग्राम सुमंगल योजना भी कहते हैं इस policy के अंदर अगर कोई इस policy को लेना चाहता है तो इसमें money back की सुविधा भी है यानि अगर किसी ने 15 साल के लिए ये policy करवाई है तो 6 साल complete होने पर maturity bonus का 20% 9 साल बाद 20% और अगले 12 साल तक 20% यानि कि अगर किसी ने policy 2000 की सन में लिए ये या 2020 में लिए तो 6 साल बाद 2026 होने पर वो 20% money back हो जाएगा उनका पैसा फिर 2029 में 2029 में फिर उनका 20% हो जाएगा फिर 2032 में 20% हो जाएगा इस पतार से तीन बार 20% 20% 20% के साब से 60% पैसा उनको money back हो जाएगा और 40% जो पैसा उनका बचा है उनको maturity के time पर मिल जाएगा अंदरा साल पूरे होने पर मिल जाएगा अगर किसी ने वहीं 20 साल के लिए ये policy लिए होई है तो 8 साल बाद 20% 12 साल बाद 20% और 16 साल बाद 20% इस तरीके से 60% पैसा यहाँ मिल जाएगा उनको और जो बगाया 40% पैसा है वो 20 साल पूरे होने पर उनको मिल जाएगा इस policy को लेने के लिए minimum age 19 साल है और maximum वो 40 साल के उमर है अगर कोई 20 साल के लिए इस policy को लेना चाहता है अगर किसनी को 15 साल के लिए policy लेनी है तो 45 साल तकी age भी age वाला व्यक्तिवी इस policy को ले सकता है इस policy को maximum 10 लाग रुपे से ले सकते हैं इस policy में money back की सुगदा है पांचमें प्रकार की policy है 10 years rural PLI जिसे ग्राम प्रिय के नाम से भी जानते हैं ये एक सौटर money back policy है इस policy के अंदर भी कुछ समय अंतराल बाद पैसा बापिस मिलता है इसे 10 साल के लिए ले सकते हैं policy लेने के 4 साल बाद 20 परशंट पैसा money back हो जाएगा उसके 3 साल बाद यानि 7 साल पूरे होने पर फिर से 20 परशंट पैसा मिल जाएगा और 10 साल बाद यानि अगले 3 साल बाद फिर से 60 परशंट जो पैसा बचा हुआ है वो सारा मिल जाएगा यानि policy लेने के 4 साल बाद 20 परशंट policy को 7 साल पूरा होने पर 20 परशंट इस तरीके से 40 परशंट पैमेंट या मिल जाएगा और जो बकाया 60 परशंट का जो पैमेंट है वो 10 साल पूरे होने पर policy को वो सारा पैसा मिल जाएगा ग्राम प्रिय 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 लेने के लिए मिनिमम एज 20 साल होनी चाहिए और मैग्जिमम एज है वो 45 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए ग्राम प्रिय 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 लेने के लिए जो मिनिमम लिमिट है वो 10 साया रुपे से खरी सकते हैं और मैग्जिमम की लिमिट है 10 लाग रुपे इस से ज़्यादा की policy ग्राम प्रिय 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 खरीदी नहीं जा सकती है च्छटवे प्रकार की पॉलिसी है चिल्डन पॉलिसी जिसे बाल जीवन भीवा भी कहते हैं इस स्कीम के अंदर जो पेरेंट्स है उनके मैक्सिमम दो बच्चों के लिए ये पॉलिसी दे जाती है उन बच्चों की उमर पांच से बीस साल के बीच होनी चाहिए यानि पांस साल से छोटा नहीं होना चाहिए और बीस साल से बच्चा बड़ा नहीं होना चाहिए इस पॉलिसी को लेने के लिए मैक्सिमम लिमिट है एक लाग रुपे की इस से ज़्यादा की पॉलिसी नहीं मिलती है और जो policy लेना चाहते हैं, जिन बच्चों की policy लेना चाहते हैं, उन parents की age भी 45 साल से ज़्यादा की नहीं होने चाहिए premium को जमा करने की जो जिम्मेदारी है वो parents की यह है no premium to be paid on the children policy on the death of the policy holder full sum accord and bonus accord shall be paid on completion of term अगर किसी कायाण बस जिन बच्चों के लिए policy ली गई है, उनके parents से policy holder की म्रत्य हो जाती है तो आगे premium यानि किस्ट जमा करने की ज़रूत नहीं है लेकिन जितना पैसा जमा है और जितना bonus बनता है वो policy को पूरा होने के बाद उनको pay कर दिया जाएगा इसमें जो बच्चों का medical examination है, medical check-up बगर आएकी है वो उसकी भी जरूत नहीं है child should be healthy and risk shall start from the day of acceptance of proposal यानि जो risk cover है वो date of acceptance के बाद से start होता है